नमस्कार दोस्तों, मैं Deepak Shukla आपका स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel A2Z Banking Information पर। दोस्तों, आज का वीडियो उन सभी भाइयों बहनों के लिए बहुत ही स्पेशल होने वाला है जो लोग गरीबी रेखा से नीचे जीवन यापन कर रहे हैं, या फिर वो हैंडीकैप यानी विकलांग हैं, या फिर वो St कास्ट से बिलोंग करते हैं। तो दोस्तों, आज इन सभी लोगों के लिए यह वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि आज मैं बैंक की एक ऐसी योजना के विषय में जानकारी देने वाला हूं जो इन लोगों के लिए विशेष रूप से बहुत ही कम ब्याज दर पर, मामूली ब्याज दर पर आपको ऋण उपलब्ध कराती है। दोस्तों, इस योजना का नाम है dri स्कीम यानी विभिन्नात्मक ब्याज दर योजना। दोस्तों, डिफरेंट रेट ऑफ इंटरेस्ट में इस योजना के तहत आपको बैंक ऋण बहुत आसानी से उपलब्ध करवाती है और बहुत ही कम ब्याज दर पर। दोस्तों, अगर आप कोई स्वरोजगार करना चाहते हैं या फिर आपके अंदर कोई हुनर है, आप सिलाई का काम जानते हैं या फिर आप कोई भी छोटा व्यवसाय करने के लिए इस योजना के तहत आप यदि इस कैटेगरी में आते हैं, मैंने जो बताया आपको, तब आपको यह ऋण बैंक बहुत ही आसानी से और बहुत ही कम ब्याज दर पर उपलब्ध कराता है। दोस्तों, वहीं यदि आप St कैटेगरी से हैं तब आपको मकान बनाने के लिए व मकान की मरम्मत के लिए आपको इस dri स्कीम के तहत बहुत ही कम ब्याज दर पर ऋण उपलब्ध हो जाता है। तो दोस्तों, यदि आप गरीबी रेखा से नीचे जीवन यापन कर रहे हैं या फिर आप विकलांग हैं या फिर आप St कैटेगरी से हैं, तब आपके लिए यह वीडियो बहुत ही स्पेशल होने वाला है, क्योंकि आज के इस वीडियो में मैं आपको dri स्कीम के तहत मिलने वाले लोन की कंप्लीट जानकारी देने वाला हूं कि आपको इस योजना में कितना लोन मिल सकता है, इसके रेट ऑफ इंटरेस्ट यानी ब्याज दर क्या होती है, वहीं इसके रिपेमेंट का टाइम क्या होता है, आपको कितने समय में इसे वापस करना है। वहीं दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको यह भी बताएंगे कि इस लोन को प्राप्त करने के लिए इसका जो कंप्लीट प्रोसेस है वो क्या है, किस तरह से आप इस ऋण को प्राप्त कर सकते हैं। दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करें उससे पहले आप सभी लोगों से एक ही रिक्वेस्ट है, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल पर नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन जरूर प्रेस कर लीजिएगा ताकि आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, यदि आप गरीबी रेखा से नीचे जीवन यापन कर रहे हैं, यदि आप ग्रामीण क्षेत्र में रहते हैं तब आपकी जो वार्षिक आय है वो अठारह हजार रुपए से अधिक नहीं होनी चाहिए। वहीं यदि आप शहरी क्षेत्र से हैं तब आपकी वार्षिक आय चौबीस हजार रुपए से अधिक नहीं होनी चाहिए। दोस्तों, यदि आप ये मानक पूरा करते हैं तब आप dri स्कीम के तहत स्वरोजगार हेतु आप कोई भी छोटा मोटा व्यवसाय करने के लिए, यदि आपके अंदर कोई हुनर है, सिलाई का काम जानते हैं, बढ़ई का काम जानते हैं, इस तरह के जो भी काम होते हैं यदि आप काम जानते हैं तब आपको dri स्कीम के तहत रुपए पंद्रह हजार का लोन चार प्रतिशत वार्षिक ब्याज की दर पर उपलब्ध हो जाता है। वहीं दोस्तों, यदि आप St कैटेगरी से हैं तब आपको मकान बनाने के लिए व मकान की मरम्मत के लिए आपको रुपए बीस हजार का ऋण dri स्कीम के तहत मिल जाता है। इसमें भी आपको चार प्रतिशत ब्याज ही वार्षिक देना होता है और इसका जो रिपेमेंट टाइम होता है वो दोनों लोगों के लिए पांच वर्ष का होता है। इसको आपको पांच वर्ष में वापस करना होता है। दोस्तों, इसमें आपको मंथली इंस्टॉलमेंट देनी होती है। जब आप बैंक से ऋण प्राप्त करेंगे, बैंक आपका इंस्टॉलमेंट बनाकर दे देगा, आपको साठ किस्तों में इसे आपको पे करना होता है। दोस्तों, अब हम इसके डॉक्यूमेंट की बात कर लेते हैं। तो डॉक्यूमेंट में दोस्तों इसमें आपको आधार कार्ड की फोटोकॉपी, अपना आय प्रमाण पत्र और अपना जाति प्रमाण पत्र, साथ ही साथ आपको पासपोर्ट साइज के दो फोटो देना अनिवार्य होगा। दोस्तों, यदि ये सभी डॉक्यूमेंट्स आपके पास हैं और आप ये सभी पात्रता शर्तें पूरी करते हैं, तब आपको अपने नज़दीकी जो भी सरकारी बैंक हो वहाँ पर जाना है और वहाँ के जो भी लोन अधिकारी हो उनसे मिलना है और उनसे आपको बताना है कि महोदय हम इस योजना के अंतर्गत ऋण प्राप्त करना चाहते हैं। दोस्तों, उस बैंक में जो भी लोन अधिकारी महोदय होंगे वो आपकी जो पात्रता है उसकी जांच करेंगे कि आप इस लोन के लिए एलिजिबल हैं या नहीं है, आपने जो पात्रता अपनी दिखाई है वो पूरी तरह से सत्य है या नहीं है। यदि आपकी पात्रता सही पाई जाती है तब आपको यह लोन आसानी से उपलब्ध हो जाएगा और आप अपना कोई भी स्वरोजगार करके अपना जीवन यापन कर पाएंगे। दोस्तों, कमेंट करके जरूर बताइएगा जानकारी आपको कैसी लगी। आशा करता हूं आप लोगों को जानकारी जरूर पसंद आई होगी। यदि जानकारी पसंद आई हो तो प्लीज वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, साथ ही साथ इसे शेयर अवश्य कर दीजिएगा ताकि यह जानकारी ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंच सके। दोस्तों, आज के वीडियो में इतना ही। मिलते हैं अगले वीडियो में किसी अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।